एक लोम्री शिक्षाप्रत की कहानी, एक जंगल में एक लोम्री रहती थी, एक दिन वह भूखी 85 भोजन की तलाश में जंगल में भटक रही थी, भटकते भटकते सुबह से शाम हो गई, लेकिन वह शिकार प्राप्त न कर सकी, शाम होते होते वह जंगल के समीप स्थित एक ग गुस गई। उसकी पहुच के बाहर था. उसका प्रयास व्यर्थ रहा. उसने सोचा क्यों न एक प्रयास और किया जाएं. इस बार वह थोड़ा और जोर लगा कर उचली. लेकिन इस बार भी अंगूर तक पहुचने में नाकाम रही. कुछ देर तक वह उचलुचिकर अंगूर तक पहुच प्रयास करती रही. लेकिन दिन भर की जंगल में भटकी ठकी हुई भूखी प्यासी लोंडी. आखिर कितना प्रयास करती? वह ठक कर पेड के नीचे बैठ गई और ललचाई नजरों से अंगूर को देखने लगी. वह समझ कई की अंगूर तक पहुचना उसने बस के बाहर ह इसलिए कुछ देर अंगूरों को ताकने के बाद वह उठी और वहा से जाने लगी. वह अंगूर खाने का विचार त्याग चुकी थी. पास ही एक पेड पर बैठा बंदर उसे बहुत देर से देख रहा था. उसे जाते हुए देख वह खुद को रोक नहीं पाया और की मुस्कान से साथ बोली नहीं बंदर भाई. मैं ऐसे अंगूर नहीं खाती. ये तो खटे हैं. सीख. जब हम किसी चीज को प्राप्त नहीं कर पाते तो अपनी. कमजोरिया को छुपाने या अपने प्रयासों की कमी को नजरंदास करने अकसर उस चीज में ही कमिया निकालने लग जाते हैं. डॉट जब की आवश्शकता है. अपनी कमजोरियों को पहचान कर उसे दूर करने की, सूझबूज से काम लेने की और सफल होने तक अनवरत प्र प्रयासों से. वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले बैल आइकन का बटन दबा दो की हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे.